नेक्स्ट पेज पे देखिए बच्चों, आपको बताया कि ये जो आपके पास कॉन्ग्रुएंट Relation होता है ये भी बेसिकली इक्विवेलेंस होता है। थ्योरम के थ्रू इन्होंने बता दिया कि थ्योरम आपको बता दिया कि कोई भी आप Congruence relation ले लो किसी भी मॉडुलो एन का, वो अपने आप के कॉन्ग्रुएंट होगा यानी रिफ्लेक्सिव भी होगा, और अगर वो ए कॉन्ग्रुएंट है बी मॉडुलो एन के तो बी कॉन्ग्रुएंट होगा ए मॉडुलो एन मोड एन के, यानी कि इसके अंदर सिमेट्रिक प्रॉपर्टी भी होल्ड करेगी। इसी तरह अगर ए कॉन्ग्रुएंट है बी मोड एन एम के और बी कॉन्ग्रुएंट है सी मोड एन के, तो ए कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा सी मोड एन के, यानी वो ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी को भी सेटिस्फाई करेगा। ये बच्चों उन्होंने यहाँ पे बता दिया कि इक्विवेलेंस की प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है। उसके बाद बताया कि इक्विवेलेंस Relation और पार्टीशनिंग को अगर आपने सेट की फॉर्म में लिखना हो तो आप कैसे लिख सकते हो। Suppose that R is an equivalence relation on a set S, कि आर अगर आपके पास कोई भी इक्विवेलेंस Relation है किसी भी सेट एस पे और ए कोई भी एलिमेंट है एस का, for each A in S let A denotes the set of element of S to which is related under R. क्या बात यहाँ पे बताई हुई है कि बच्चों देखो, बेसिकली अगर आपने कोई भी इक्विवेलेंस Relation यूज़ करके इक्विवेलेंस क्लास बनानी हो आप उसको इस फॉर्म में लिख सकते हो। जैसे कि अभी पीछे देखें मैंने आपको जो एग्जाम्पल करवाई थी, अब ये पूरी की पूरी जो है ये आपके पास ज़ीरो की क्लास है फाइव के रिस्पेक्ट से। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि ये आपके पास ज़ीरो की क्लास है। इस क्लास का मतलब क्या होगा, इसके अंदर सारे के सारे वो एलिमेंट आएंगे जिनको जब आप फाइव से डिवाइड करोगे तो उनका रिमाइंडर जो है वो ज़ीरो होगा। इसी तरह जो ये वाली क्लास है आप लिख सकते हो ये सारे के सारे वन क्लास है। वन क्लास का मतलब होगा इसके अंदर सारे के सारे वो एलिमेंट आएंगे जिनका रिमाइंडर वन होगा। ठीक है, उन्होंने यही बात यहाँ पे कही है आपको कि आप किसी भी क्लास को इस फॉर्म में लिख सकते हो जो कि आर से रिलेट कर रही होती है, यानी कि ज़ीरो की क्लास का मतलब अंडरस्टूड होना चाहिए, इसके अंदर वो सारे के सारे एलिमेंट आएंगे जिसका रिमाइंडर जो है एन के रिस्पेक्ट से ज़ीरो आ रहा होगा। उसके बाद Quotient set बताया। Quotient set क्या होता है? Quotient set ऐसा सेट होता है जिसके अंदर सारी की सारी इक्विवेलेंस क्लासेस आ रही हों, उस सेट को आप Quotient set कहते हो। फॉर एग्जांपल जिस तरह हमने पीछे जेड फाइव के रिस्पेक्ट से बात की है, उसके अंदर पहली क्लास आनी थी ज़ीरो की क्लास, वन की क्लास, टू की क्लास। अब क्लासेस को लिखने के ये भी मेथड होता है, आप इसके ऊपर बार डाल के भी इसे लिख सकते हो। थ्री की क्लास आनी थी, फोर की क्लास आनी थी। अब ये सारी क्लासेस को अगर मैं यूनियन करके कंबाइंड फॉर्म में लिख दूँ किसी भी सेट के फॉर्म में, तो उस सेट को मैं कहूँगी ये मेरे पास Quotient set है। Quotient set को लिखने का दूसरा मेथड ये भी होता है, आप उसे डिवीजन are की फॉर्म में लिख दो, यानी कि अगर कोई सेट एस की बात हो रही है आप उसको आर की डिवीजन की फॉर्म में लिख दो, इसका मतलब ये होगा इसके अंदर सारी आर की वो वाली क्लासेज आएंगी जिसके रिस्पेक्ट से आपने एन लिया होगा। बेसिकली बच्चे डेफिनेशन ही हैं, डेफिनेशन आप लोगों ने आज याद करनी है, छोटा सा लेक्चर आपको दे रही हूँ, उसके अंदर जस्ट डेफिनेशन आ रही हैं। उसके बाद आपको ये बताया Quotient set के बाद कि अगर आपके पास लार्ज अमाउंट ऑफ सेट्स हों कोई भी, उसके अंदर बच्चों ये तीनों प्रॉपर्टीज़ लाजमी होल्ड कर रही होती हैं। वो बाय आपके पास अगर बाइजेक्शन एग्जिस्ट कर रही होती है तो वो इटसेल्फ बाइजेक्टिव होता है, यानी इक्विवेलेंट Relation हो तो वो अगर दो सेट बताए जाएँ उसमें सिमेट्री की प्रॉपर्टी भी होल्ड कर रही होती है, ट्रांजिटिव की प्रॉपर्टी भी होल्ड कर रही होती है। जस्ट एक ही चीज़ को बच्चों इन्होंने बार बार रिपीट किया हुआ है। उसके बाद न्यू चीज़ बच्चों यहाँ पे आ जाती है आपके पास।
यहाँ पे आपसे कहा है power of the continuum. Power of the continuum क्या होता है बच्चों? A set A is said to have the power of the continuum if A has the same cardinality as the unit interval zero one. Cardinality का मतलब होता है नंबर ऑफ एलिमेंट्स। अगर उन्होंने कहा है कोई भी सेट आपके पास इक्विवेलेंट है ज़ीरो वन सेट के, अगर कोई भी सेट इस सेट के इक्विवेलेंट होगा, इसका मतलब ये होगा उन दोनों की कार्डिनैलिटी सेम है, यानी उन दोनों के नंबर ऑफ एलिमेंट सेम है। और अगर उन दोनों के नंबर ऑफ एलिमेंट सेम है तो आप कहोगे उन दोनों के नंबर ऑफ एलिमेंट आपके पास सी हैं। बेसिकली ये जो आपके पास पावर ऑफ कंटिनम है ये यही बताता है कि किसी भी चीज़ की आपके पास पावर ऑफ कंटिनम कब एग्जिस्ट करती है, अगर वो ज़ीरो वन इंटरवल के इक्विवेलेंट आ जाए। पावर ऑफ कंटिनम को बेसिकली बच्चों हम स्मॉल सी से डिनोट करते हैं। इसका मतलब ये होता है अगर आपसे कहा जाए कि ज़ीरो वन इंटरवल है फॉर एग्जांपल, इसकी कार्डिनैलिटी बताएं। कार्डिनैलिटी का मतलब होता है नंबर ऑफ एलिमेंट, उसे मोड से भी ऐसे कह सकते हो। तो आप कहोगे इसकी कार्डिनैलिटी आपके पास सी है, इस सी को पावर ऑफ कंटिनम कहते हैं आप लोग, ठीक है। अब जिस तरह आपको पता है आर आपके पास इक्विवेलेंट होता है ज़ीरो वन इंटरवल के। अब देखें आर ज़ीरो वन इंटरवल के इक्विवेलेंट है, अगर ये इसकी इक्विवेलेंट है तो इसका मतलब ये आर की भी वही कार्डिनैलिटी होगी जो ज़ीरो वन इंटरवल की कार्डिनैलिटी है। तो यहाँ से कहोगे आर भी क्या होगा, पावर ऑफ कंटिनम। आर की कार्डिनैलिटी यानी कि आर के नंबर ऑफ एलिमेंट भी आपके पास सी होंगे। पावर ऑफ कंटिनम को इन जनरल सी कहते हैं। उसके बाद आपके पास इन जनरल कार्डिनल नंबर की डेफिनेशंस आ गई हैं बच्चों, डिफरेंट फॉर्म में डिफरेंट डेफिनेशंस लिखी हुई हैं। आपको आसान वर्ड्स में मैं इसकी डेफिनेशन बता देती हूँ। किसी भी सेट का कार्डिनल नंबर क्या नंबर होता है, उसके टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स को आप उसका कार्डिनल नंबर कहते हो। उसको डिनोट करने के डिफरेंट मेथड होते हैं, मोड से भी कर सकते हो, एन ऑफ ए से भी कर सकते हो या कार्ड ऑफ ए से भी कर सकते हो। कार्डिनल नंबर यही होता है कि उसके अंदर कितने एलिमेंट पाए जाते हैं। फाइनाइट सेट के लिए और होता है, इनफाइनाइट सेट के लिए और होता है। और जो आपके पास सेम क्लासेस हो उनका कार्डिनल नंबर भी आपके पास सेम होता है, और जो सेट आपस में इक्विवेलेंट हो उनका कार्डिनल नंबर भी आपके पास सेम होता है। यही सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई हैं। सिंबल की फॉर्म में आप ये डेफिनेशन कह सकते हो कि अगर दो सेट आपके पास सेम सिंबल उनको असाइन हो रहे हैं, इसका मतलब ही उन दोनों की कार्डिनैलिटी आपके पास सेम है। यहाँ पे भी यही बात कही है। उसके बाद बता दिया है कि अगर सेम क्लासेस हैं उनकी कार्डिनैलिटी सेम होगी, अगर कोई सेट इक्विवेलेंट है उसकी कार्डिनैलिटी आपके पास यानी नंबर ऑफ एलिमेंट सेम होंगे। उसके बाद बता दिया कि अगर देखें कोई भी सेट फाई है, फाई के अंदर हमें पता है कोई एलिमेंट नहीं होता, तो फाई का कार्डिनैलिटी आपके पास क्या होगी, ज़ीरो होगी। अगर कोई एक सेट है वो वन टू एन तक एन नंबर ऑफ एलिमेंट देखे आ रहे हैं, अगर वो कोई सेट ए इसके इक्विवेलेंट है, इक्विवेलेंट के लिए सिंगल नोटेशन भी यूज़ कर सकते हो, डबल भी, तो देखिए ये सेट इसके इक्विवेलेंट है और मैंने पीछे बताया अगर कोई सेट दूसरे सेट के इक्विवेलेंट हो दोनों की कार्डिनैलिटी सेम होती है, इसका मतलब ये होगा ए के नंबर ऑफ एलिमेंट भी आपके पास एन आएंगे। उसके बाद उन्होंने यही बता दिया कि फाइनाइट सेट की कार्डिनैलिटी फाइनाइट होती है, कोई फाइनाइट नंबर आता है। उसके बाद बच्चों यहाँ पे उन्होंने थोड़ी सी थ्योरी बताई थी कि cardinal number of infinite set are called infinite और transfinite cardinal number. Finite set के कार्डिनल नंबर को आप फाइनाइट कार्डिनल नंबर कहते हो, लेकिन इनफाइनाइट सेट के कार्डिनल नंबर को इनफाइनाइट कहते हो या ट्रांस ट्रांसफाइनाइट कहते हो।
अब ये कैंटर ने बच्चों चीज़ें बताई थी, कैंटर ने इन्वेंट की हुई हैं। इस नोटेशन को आप लोग अल्फ़ा नोट पढ़ते हो। कैंटर ने कहा था कि कोई भी सेट अगर आपके पास एन के इक्विवेलेंट आ जाएगा तो उसकी कार्डिनलिटी या cardinal number N alpha naught हो जाएगा। ये चीज़ बच्चों याद रखनी है, जो एन नेचुरल नंबर होता है इसकी कार्डिनलिटी जो होती है आपके पास इन जनरल वो अल्फ़ा नोट होती है। जो आपके पास आर या ज़ीरो वन क्लोज्ड इंटरवल होता है इसकी कार्डिनलिटी आपके पास पावर ऑफ कंटिनम यानी कि सी होती है। जो चीज़ आपके पास एन के इक्विवेलेंट आएगी उसकी कार्डिनलिटी भी अल्फ़ा नोट हो जाएगी, जो चीज़ ज़ीरो वन इंटरवल या आर की इक्विवेलेंट आएगी उसकी कार्डिनलिटी आपके पास सी हो जाएगी। यहाँ पे भी यही बात बताई हुई है, अगर फाइनाइट है तो एन है, अगर वो एन के इक्विवेलेंट है तो अल्फ़ा नोट है, और अगर आर के इक्विवेलेंट है तो उसकी कार्डिनलिटी पावर ऑफ कंटिनम आ जाएगी।